नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मोहन और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल MK GYAN. दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके रेडमी के मोबाइल में fingerprint जो है काम नहीं कर रहा है या गायब हो गया है, fingerprint ऑप्शन है ही नहीं, मिसिंग हो गया है, तो कैसे आप उसको ठीक कर सकते हो। यहाँ पर आपको हंड्रेड परसेंट मैं लाइव प्रूफ करके दिखाऊंगा दोस्तों, और जो आपको ट्रिक बताऊँगा वो आपको फॉलो करना है स्टेप बाय स्टेप। तो फिर दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल पर नए आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों रेड बटन दबा के, साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें दोस्तों, ऑल पे टिक टिक करके, क्योंकि मैं ऐसी लेटेस्ट video आपके लाता हूँ। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों होता क्या है, मेरे जो Redmi Note 10 के अंदर जो है ये गायब हो गया है और fingerprint ऑप्शन, तो आप देख सकते हो दोस्तों, मैं स्टेप बाय स्टेप जो आपको प्रोसेस बताऊंगा आपको वो फॉलो करना है। उस तरीके से आपका fingerprint या काम नहीं कर रहा है या गायब हो गया है तो वो आ जाएगा दोस्तों। जैसे मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ, आप टाइम भी देख सकते हो दोस्तों, पाँच बज के इकतीस मिनट हो रहे हैं। उसके बाद आप देख सकते हो सेटिंग में सबसे पहले तो आपको मैं दिखा दूँ कि जब हम पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में जाते हैं तो यहाँ पर चार ऑप्शन होते हैं। एक होता है screen lock, face unlock, Bluetooth unlock का, और होता है fingerprint, fingerprint अनलॉक का। तो दोस्तों वो जो है चौथा जो है गायब हो गया है। तो कैसे मैं आपको इसी video में आपको दिखाऊंगा कैसे आप उसे ला सकते हो। अगर या तो आपका fingerprint work नहीं कर रहा है, काम नहीं कर रहा है, तो आप उसे भी ठीक कर सकते हो दोस्तों। तो कुछ यहाँ पर आपको मैं स्टेप या कुछ ऐसा ट्रिक बताऊंगा तो आपको फॉलो करना है। तो यहाँ पर आपने देख लिया होगा दोस्तों ये गायब हो गया है। तो अब मैं आपको बताता हूँ इसे आपको क्या करना है। तो सबसे पहले तो आप अपने जो है, कोई कहता है कि अपडेट करो, अपडेट से हो जाता है, मगर दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है। मैं अब आपको बता देता हूँ कि अपडेट का क्या फॉर्मूला फंडा है, ये भी आपको दिखाता हूँ दोस्तों। अपडेट आप करो या ना करो फिर भी आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है। जैसे मेरा यहाँ पर अपडेट का ऑप्शन में अपडेट आ रखा है अबाउट फ़ोन में, तो यहाँ पर मैं आपसे अपडेट नहीं करूँगा और आपको विदाउट अपडेट करके दिखाता हूँ कि आप कैसे इसको ठीक कर सकते हो। तो यहाँ पर जो है अपडेट का रखा है M I U I version का ट्वेल्व पॉइंट फाइव वर्जन जो है, तो यहाँ पर मैं ये नहीं कर रहा हूँ दोस्तों। आपको विदाउट अपडेट करके मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप इसे ठीक कर सकते हो, क्योंकि हर किसी को ये लगता है कि अपडेट करो तो इससे ठीक हो सकता है, मगर ऐसा दोस्तों कोई कुछ नहीं है, क्योंकि जो एम आई यू आई का ट्वेल्व पॉइंट फाइव अपडेट है उसमें भी बहुत सी प्रॉब्लम आ रही है। आप जब भी आपको अपडेट का ऑप्शन आता है तो वर्जन को आप यूट्यूब से देख सकते हो कि वो वर्जन सही है कि नहीं है। तो यहाँ पर जो है M I U I twelve point five का जो है वर्जन जो है अपडेट वो सही नहीं है अभी, तो मैं इसको अपडेट नहीं कर रहा हूँ। अब आपको बताता हूँ दोस्तों कि मैं विदाउट अपडेट के कैसे ये fingerprint ऑप्शन जो मेरा गायब हो गया है उसको कैसे मैं वापस ला सकता हूँ, और आपको भी मैं दिखाऊंगा दोस्तों। तो शुरू से आप आखिर तक video को ज़रूर देखें दोस्तों। अच्छी लगे video तो video को लाइक करना दोस्तों। अब सबसे पहले आपको दिखाता हूँ दोस्तों कि आगे क्या करना है आपको। आपको अब जाना है सेटिंग पे। जी हाँ दोस्तों, अब यहाँ आपको सेटिंग पे जाके अब सर्च करना है। आपको बताता हूँ सेटिंग में जैसे ही गए होगे आप, उसके बाद आपको यहाँ पर ऐप में जाना है। ऐप के बाद मैनेज ऐप में जाके आपको यहाँ सर्च करना है सिस्टम लॉन्चर। तो यहाँ पर आप जैसे ही इसको करोगे सिस्टम लॉन्चर। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर क्लियर डाटा करना है। तो क्लियर ऑल डाटा मैं यहाँ पर कर रहा हूँ और कैच क्लियर कैच भी कर रहा हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो क्लियर ऑल डाटा मैंने कर दिया है। ये तो आपका हो गया सिस्टम लॉन्च पर जाके पहले जो आपको क्लियर ऑल डाटा करना है सिस्टम लॉन्चर का। उसके बाद आपको जाना है दूसरे ऑप्शन में जो है सेटिंग। सेटिंग में आप जाना है, आपको जाके भी आपको वहाँ पर क्लियर ऑल डाटा करना है। उसके बाद का प्रोसेस भी आपको दिखाता हूँ दोस्तों। बस video में बने रहे और video को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों। तो देख सकते हो वहाँ सेटिंग में भी जाके मैंने इसको क्लियर ऑल डाटा पे क्लिक कर दिया दोस्तों। तो यहाँ से मैंने इसे क्लिक कर दिया है। अब आपको क्या करना है, अब आपको अपना जो फ़ोन है उसे रिबूट कर देना है दोस्तों। तो यहाँ पर जो है रिबूट का जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग है वो नहीं होती है दोस्तों, फिर भी आपको मैं यहाँ पर लाइव प्रूफ दिखा रहा हूँ। तो अब आपको क्या करना है, रिबूट करना है। तो यहाँ रिबूट मैंने हो गया है दोस्तों, क्योंकि वो रिकॉर्डिंग नहीं हुई थी। तो अब मैं सेटिंग में जाके चेक करता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पर सेटिंग में गया और गया मैं यहाँ पर पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे ऑप्शन में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों कैसे मेरा fingerprint जो अनलॉक ऑप्शन है वो आ गया है दोस्तों। तो इस तरीके से आप इसको ला सकते हो और आपका fingerprint जो है गायब हो गया या वर्क नहीं कर रहा है तो इस तरीके से आप ठीक भी कर सकते हो दोस्तों। कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको घबराहट हो रही होगी यार मेरा फ़ोन जो है ख़राब हो गया है, मगर ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। तो दोस्तों इस तरीके से आप ठीक कर सकते हो, मैंने जिस तरीके से आपको बताया उस तरीके से आप इसे ठीक कर सकते हो। तो दोस्तों video अच्छी लगी तो video को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों। Redmi के साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों।